मित्रों, जीवन में अपने संबंधों को घड़ी की सुई की तरह बनाकर रखें, कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन सी सुई तेज है और कौन धीमी, मायने रखता है संबंधों में जुड़े रहना। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे मेष राशि वालों के अगस्त महीने के प्रेम संबंध और वैवाहिक संबंध के राशिफल की, और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप मेष राशि वालों के अगस्त महीने के प्रेम संबंध और वैवाहिक संबंध के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। मित्रों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं। मेष राशि वालों के प्रेम संबंध और वैवाहिक संबंध की बात करें, इससे पहले हम ग्रहों के गोचर की स्थिति जानते हैं कि मेष राशि वालों के लिए ग्रहों के गोचर की स्थिति अगस्त के महीने में किस तरह की रहेगी। तो मेष राशि वालों के स्वामी जो हैं वो मंगल हैं। मंगल की स्थिति जो रहेगी वो दो राशियों में गोचर करेंगे। 18 अगस्त से वो कन्या राशि में छठे भाव में गोचर करेंगे और उससे पहले उनका गोचर सिंह राशि में पंचम भाव में बना रहेगा, जो कि आपके राशि स्वामी हैं। और यहाँ पर हम पंचम भाव के स्वामी सूर्य का गोचर अगर देखें तो 17 अगस्त से पंचम भाव के स्वामी सूर्य का गोचर पंचम भाव में ही हो जाएगा। इससे पहले उनका गोचर कर्क राशि में बना रहेगा। और बुध देव का गोचर भी हम देख लेते हैं, जो कि आपके तीसरे भाव के स्वामी हैं, छठे भाव के स्वामी भी हैं, सिंह राशि में ही बने रहेंगे पूरे महीने अगस्त के। और बात करें हम गुरु की, तो गुरु मेष राशि में आपकी राशि में ही रहेंगे और वहाँ पर उनकी राहु के साथ युति होगी। और भाग्य भाव के स्वामी हैं गुरुदेव, बारहवें भाव के स्वामी हैं। राहु के साथ युति होने से प्रथम भाव में ही गुरु राहु की युति आपके प्रथम भाव में गोचर में गुरु चंडाल योग का निर्माण करेगी। शनिदेव आपके एकादश भाव के स्वामी का गोचर एकादश भाव में ही रहेगा, जो कि दसम भाव के स्वामी भी हैं। केतु आपके सप्तम भाव में रहेंगे, तुला राशि में पूरे महीने गोचर में रहेंगे। शुक्रदेव का गोचर भी देख लेते हैं, सप्तमेश हैं शुक्र और दूसरे भाव के स्वामी भी हैं, दो राशियों में गोचर करेंगे। 7 अगस्त से वो चौथे भाव में कर्क राशि में शुक्रदेव का गोचर होगा और इससे पहले वो सिंह राशि में पंचम भाव में रहेंगे और 7 अगस्त से कर्क राशि में बकरी अवस्था में गोचर प्रारंभ करेंगे। तो इस तरह की ग्रह गोचर स्थिति रहेगी। चंद्रमा का गोचर सभी राशियों में रहेगा, चंद्रमा का गोचर सभी राशियों में रहेगा, वो पूरे महीने में सभी राशियों में गोचर कर लेंगे, क्योंकि चंद्रमा सवा दो दिन में अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं, तो पूरे महीने में उनका लगभग सभी राशियों में गोचर हो जाएगा। तो कुछ इस तरह की ग्रह गोचर स्थिति रहेगी मेष राशि वाले लोगों के लिए। चलिए अब प्रेम संबंधों की बात सबसे पहले करेंगे। मेष राशि वाले लोगों के लिए प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंधों के मामले में आपको अगस्त का महीना बेहतर परिणाम दिखाएगा। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आपको अपने में तनाव नहीं ज़्यादा अपने ऊपर हावी होने देना है, गलतफहमियों से बचना है। राहु का गोचर आपके प्रथम भाव में मेष राशि में ही रहेगा, गुरु के साथ रहेगा, जो कि आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं। भाग्य का साथ आपको मिलता रहेगा आपके प्रेम संबंधों में।
और ध्यान रखने वाली बात थोड़ी सी यही होगी कि आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ संबंधों में मधुरता भी रहेगी और वो मधुरता अगर बढ़ती है तो ज़्यादा बढ़ेगी, लेकिन आप ये भी ध्यान रखकर चलें कि अगर छोटे मोटे वाद विवाद होते हैं तो वो भी ज़्यादा बड़े हो सकते हैं, गलतफहमियाँ होती हैं तो वो ज़्यादा बड़ी हो सकती हैं। राहु का गोचर प्रथम भाव में बना हुआ है, केतु का गोचर सप्तम भाव में बना हुआ है, इसलिए गलतफहमियाँ पूरी तरह से पीछा नहीं छोड़ने वाली हैं। अगस्त के महीने में भी इस बात का आप ध्यान रखकर चलें। हालांकि रोमांटिक समय रहेगा, रोमांस ज़्यादा रहेगा और पुराने प्रेम संबंध हैं तो आप देखेंगे कि वहाँ पर भी रोमांस होगा, लेकिन छोटी छोटी बातों को लेकर व्यर्थ के बाद विवाद हो सकते हैं। इस बात का ध्यान रखकर थोड़ा सा आपको चलना होगा। और नए प्रेम संबंध है तो वहाँ पर तो ज़्यादा अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे ही। अगस्त का पूरा महीना आपके प्रेम संबंधों में एक दूसरे के साथ भरोसा भी रहेगा, रोमांस भी रहेगा, मुलाकातें भी रहेंगी, संबंधों में मधुरता भी बनी रहेगी। तो प्रेम संबंधों के मामले में थोड़ा सा आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, गलतफहमियों पर नियंत्रण रखना होगा, इस बात का विशेष ध्यान रखकर चलना होगा, नहीं तो फिर वहाँ पर वाद विवाद देखने को मिल सकते हैं। और अगर अपने प्रेम संबंधों में आपने ज़्यादा गलतफहमियाँ नहीं होने दी, शंकाओं पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, आपने अपने साथी पर भरोसा किया, साथी की बातों को भी सुना, किसी भी प्रतिक्रिया को देने से पहले अपने साथी की बातों को भी सुनेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। यानी अगर आप अपने साथी पर भरोसा रखते हैं, धैर्य और संयम का परिचय देते हैं, किसी भी बात को बड़ा नहीं करते हैं, तो प्रेम संबंधों में आप अच्छे परिणाम अगस्त के महीने में पालेंगे, फिर प्रेम संबंध आपके अच्छे रहेंगे। लेकिन आपके अहम के चलते, गलतफहमियों के चलते और शंकाओं के चलते वाद विवाद हो सकते हैं, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखकर अवश्य ही चलने की आवश्यकता होगी। राहु आपके प्रथम भाव में रहेंगे, गलतफहमियां बढ़ सकती हैं, इस बात का आप ध्यान रखकर चलें। तो बात करते हैं सिंगल लोगों की। अगर आप सिंगल हैं, किसी साथी की तलाश में हैं, किसी से मित्रता करना चाहते हैं या फिर मित्रवत संबंधों को प्रेम संबंधों में बदलना चाहते हैं, मुलाकात करना चाहते हैं, डेट पर जाना चाहते हैं, प्रेम संबंधों में आप साथी चाहते हैं, प्रस्ताव देना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपका प्रस्ताव अगस्त के महीने में स्वीकार किया जा सकता है। आपको साथी की तलाश पूरी हो सकती है और 17 अगस्त से 31 अगस्त तक का समय बहुत बेहतर है। जब आप प्रयास करेंगे तो आपको सफलता मिल सकती है, आपकी साथी की तलाश पूरी हो सकती है। हालांकि पूरा महीना अच्छा है, कभी भी आप प्रस्ताव दे सकते हैं। मेष राशि वालों के लिए प्रेम संबंधों के लिए बेहतर परिणाम ही मिलेंगे, लेकिन 17 अगस्त से 31 अगस्त तक का जो समय है वो ज़्यादा बेहतर परिणाम आपको दिखाएगा और आपके जीवन में साथी की तलाश भी पूरी हो सकती है। सिंगल लोगों के लिए महीना अच्छा है अगस्त का। अगर आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ किसी भी तरह की कोई भी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रही है, कोई भी वाद विवाद चल रहा है, यानी कि आपके प्रेम संबंध पहले थे लेकिन आजकल आपकी बातचीत नहीं हो पा रही है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, आप चाहते हैं कि आपका साथी दोबारा से वापस आए संबंधों में, आप उसे मनाना चाहते हैं, साथी को वापस लाना चाहते हैं, तो अगस्त के महीने में वहाँ पर भी आपको सफलता मिल सकती है। पूरे महीने आप प्रयास कर सकते हैं। थोड़ा सा आप गलतफहमियों को दूर रखें, शंकाएँ ज़्यादा ना होने दें, और जिन बातों को लेकर आप दोनों के बीच गलतफहमियां हुई हैं उनको स्पष्टता से सुलझाएं, किसी तीसरे व्यक्ति की एंट्री ना दें और अपने साथी से डायरेक्ट बात करें। और अगर आपने झूठ बोला है तो सॉरी भी बोलें और प्रेम संबंधों में ईमानदार रहें तो आप अपने साथी को मना सकते हैं और आपका साथी दोबारा से संबंधों में वापस आ सकता है। और वहाँ पर 17 अगस्त से 31 अगस्त तक का समय अच्छा है, जब आप प्रयास करें तो आपको सफलता मिल सकती है, यानी कि आपकी no contact situation contact situation में बदल सकती है। तो प्रेम संबंधों में कुछ इस तरह के परिणाम मिल सकते हैं। और अगर आपका साथी मेष राशि का है, सिंह राशि का है या धनु राशि का है तो आप देखेंगे कि आपको ज़्यादा अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। अगस्त के महीने में जो परिणाम मैंने बतलाए हैं उससे अच्छे परिणाम आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए वैवाहिक संबंधों की बात करें तो सप्तम भाव में तुला राशि है, केतु का गोचर वहाँ पर बना हुआ है और शुक्र का जो गोचर है वो दो राशियों में है। उन वो पहले सिंह राशि में है और 7 अगस्त से वो कर्क राशि में है। तो शुक्र का अगर हम गोचर देखें, शुक्र का गोचर अच्छा है। शुक्र अपने गोचर में चौथे और पांचवें भाव में परिणाम जो देते हैं वो अच्छे देते हैं और 7 अगस्त से वो कर्क राशि में रहेंगे तो वहाँ पर 7 अगस्त से 31 अगस्त तक का समय वैवाहिक संबंधों के लिए बेहतर समय होगा। आपके जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता रहेगी और अगर आपके जीवन साथी के साथ आपके परिवार के किसी सदस्य का कोई वाद विवाद चल रहा है तो उसे भी समाप्त करने का आप प्रयास कर सकते हैं। अगस्त के महीने में आपके परिवार के सदस्यों के साथ आपके जीवन साथी के संबंध सामान्य हो सकते हैं और 7 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में प्रयास करें, आपको सफलता मिल सकती है। वैवाहिक संबंधों के लिए एक अच्छा महीना है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर रहेंगे, गलतफहमियां वहां पर भी ना होने दें, रोमांटिक समय रहेगा, आप समय भी गुजारेंगे और जीवन साथी के साथ कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। संबंध आपके प्रत्येक जगह पर जीवन साथी के साथ मधुर ही रहने वाले हैं, पर आप अपने जीवन साथी पर या आपका जीवन साथी आप पर गलतफहमियां और शंकाएँ भी कर सकता है। राहु का गोचर प्रथम भाव में है और केतु आपके सप्तम भाव में है। अगर आपने छोटी-छोटी बातों पर ध्यान नहीं दिया तो बातें बड़ी हो जाएंगी, फिर वैवाहिक संबंधों में वाद विवाद हो सकते हैं। तो थोड़ा सा गलतफहमियां ना होने दें, शंकाएं ना होने दें, अपने साथी पर भरोसा रखें और कोई भी बात होती है तो अपने साथी से डायरेक्ट स्पष्टता से बात करें तो आपके वैवाहिक संबंध अच्छे रहेंगे। जीवन साथी के साथ अगर किसी भी तरह का कोई भी मतभेद चल रहा है और आप उसे समाप्त करना चाहते हैं, 7 अगस्त से 31 अगस्त तक का समय काफ़ी बेहतर है। आप प्रयास करें, आपके मतभेद समाप्त हो सकते हैं। जीवन साथी के साथ वैवाहिक संबंध आपके सामान्य हो सकते हैं। और अगर आपका जीवन साथी कोई व्यापार, कारोबार या नौकरी करते हैं तो अगस्त के महीने में वहां से आपको लाभ देखने को मिल सकता है। ससुराल पक्ष के लोगों के साथ संबंध आपके सामान्य रहेंगे, वहाँ पर परिणाम आपको अच्छे मिलेंगे। और अगर आपके विवाह से अलग कोई संबंध हैं तो वहाँ पर आप ध्यान रखकर चलें, वो संबंध आपके जीवन साथी को अगस्त के महीने में पता चल सकते हैं और वहाँ पर वाद विवाद देखने को मिल सकता है और वहाँ ज़्यादा वाद विवाद हो सकता है। इसलिए ध्यान रखें कि विवाह से अलग संबंध नहीं होने चाहिए और अगर फिर भी हैं तो आप ध्यान रखें कि आपके जीवन साथी के साथ आपके इन संबंधों को लेकर कोई ना कोई वाद विवाद देखने को अगस्त के महीने में मिल सकते हैं। और अगर आपने छोटी-छोटी बातों को बड़ा किया, यानी आपने इन बातों को बड़ा किया, तो फिर ज़्यादा वाद विवाद भी देखने को मिल सकते हैं।
तो कुछ इस तरह के परिणाम मेष राशि वालों को प्रेम संबंध और वैवाहिक संबंध में अगस्त के महीने में मिल सकते हैं। चलिए उपाय की बात करते हैं। उपाय की बात करें तो आप रविवार वाले दिन सूर्य भगवान को तांबे के लोटे से जल अर्पित करें। रोजाना सुबह नहा धोकर कर सकते हैं, बहुत अच्छा है, वरना रविवार के रविवार आप अवश्य करें, आपको निश्चित ही लाभ देखने को मिलेगा। और शुक्रवार वाले दिन किसी गरीब महिला को चावल चीनी का दान कर दें या फिर खीर बनाकर गरीबों में बांटें। ये उपाय आप करते रहें या फिर इनमें से कोई भी एक उपाय भी करेंगे तो भी लाभ देखने को मिलेगा, और अगर ये सारे उपाय करते हैं तो भी लाभ देखने को मिलेगा। ये उपाय आप करते रहें मित्रों, पूरे महीने करें, निश्चित ही आपको लाभ देखने को मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपसे मेष राशि वालों के अगस्त महीने के प्रेम संबंध और वैवाहिक संबंध के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये मेष राशि वालों का राशिफल सामान्य राशिफल है। ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली पर भी बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे।